हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कक्षा छठी सामाजिक विज्ञान की जो एट ग्रेड अभ्यास पुस्तक है उसका संपूर्ण सॉल्यूशन। तो इससे पहले चार वीडियो अपलोड कर दिए हैं, उन चारों चैप्टर को हमने सॉल्यूशन करके आपको बताया। आज की इस वीडियो में हम चैप्टर फाइव का संपूर्ण सॉल्यूशन बताएंगे। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। इसके लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पर हम सही विकल्प देख लेते हैं। जो सही विकल्प दिए गए हैं, पहला क्वेश्चन दिया गया है, सबसे पहले पार्ट का नाम जानिएगा, राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य। ठीक है, चलिएगा। पहला दिया गया है चित्रित धूसर पात्रों पर चित्रकारी समानता पाई जाती थी, तो ये किसमें पाई जाती? सरल रेखाओं और ज्यामिति की पाई जाती थी। ठीक है, अगला प्रश्न दिया गया है कि लोहे की फाल की जुताई में और धान के पौधों की रोपाई में किस में उपयोग किस काल में प्रारंभ हुआ था? तो ये महाजनपद काल में प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है कि गण या संघ की व्यवस्था किस राज्य की विशेषता थी? तो यह वज्ज की थी। किसकी थी? वज्ज की थी। अगला प्रश्न दिया गया है वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ करना कार्य था, तो यह ब्राह्मणों का कार्य था। चलिएगा, अब यहाँ पर हम रिक्त स्थान की ओर बढ़ लेते हैं। रिक्त स्थान हमारे दिए हुए हैं। यहाँ पर पहला दिया गया है कि तेईस सौ साल पहले मास्को मैसीडोनिया का राजा सिकंदर महान विश्व विजय करना चाहता था, तो इस तरीके से इसका आंसर आप कर लीजिएगा। अगला है कि महाजनपदों की राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे। ठीक है, अगला है कि क्षत्रियों का काम युद्ध करना और लोगों की सुरक्षा करना था। अगला प्रश्न दिया गया लगभग 200 सालों के भीतर मगध का सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। अगला प्रश्न का आंसर लिखना है कि दीघ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध धर्म ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। तो जो दीघ निकाय वो बौद्ध धर्म से संबंधित है, इसका आपको ध्यान रखना होगा। अब बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। यहाँ पर प्रश्न दिया गया है पहला कि अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा पकड़ने वाला राजा को युद्ध क्यों करना पड़ा था? तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसमें लिखना है अश्वमेध यज्ञ के घोड़े को पकड़ने वाला राजा जब अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा की अधीनता स्वीकार नहीं करता था तो उसे युद्ध करना पड़ता था। इस तरीके से इसका आंसर आप लिख लीजिएगा। ठीक है, चलिएगा इसके अलावा अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है कि जनपद का अर्थ होता है, तो देखिएगा जनपद का शाब्दिक अर्थ है जन के बसने की जगह। जनपद प्राचीन भारतीय प्रशासनिक व्यवस्था का एक इकाई था जो एक निश्चित भूखंड क्षेत्र को कहा जाता था। इस तरीके से आपको इसका आंसर यहाँ पर लिख लेना है। अगला यहाँ पर अगला प्रश्न दिया गया है कि पुराता पुरातत्वविदों की खुदाई से जनपदों की कौन सी बातों का पता चला? तो इसका आंसर आपको लिखना है कि पुरातत्वविदों की खुदाई से पता चलता चला है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे और मवेशियों और अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल तथा सरसों जैसी फसलें उगाते थे। इस तरीके से आपको इसका आंसर यहाँ पर लिख लेना है। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है प्रश्न क्रमांक दस, चित्र में दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए और उसके बारे में तीन वाक्य यहाँ पर लिखना है। तो पहला देखिए यहाँ पर दिया गया यह एक ऐतिहासिक ऐतिहासिक यानी पुराना कटोरा है, ये दिखाई दे रहा है आपके सामने चित्र, इसके ऊपर प्रिंट की गई है, ये तांबे या कांसे का। तो इस तरीके से इसका आंसर आपको लिख लेना है। अब यहाँ पर देखिए सारे क्वेश्चन के आंसर हम आपको प्रोवाइड करा ही रहे हैं, तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। इसके बाद अगला प्रश्न दिया गया है कि महाजनपद काल, महाजनपद किसे कहते हैं और प्रमुख महाजनपद के नाम लिखिए। तो यहाँ पर देखिए करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए थे, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा, जैसे मगध, हस्तिनापुर, कौशाम्बी, राजगृह, वैशाली आदि। तो इस तरीके से इसका आंसर आपको लिख लेना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक दिया गया है बारह महाजनपदों के राजा कर क्यों वसूलने लगे थे। तो इसका आंसर लिखना, महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे। इस तरीके से आपको इसका आंसर यहाँ पर लिख लेना है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर हम बताई दिया हमने प्रश्न क्रमांक तेरह, आपको सभी सब्जेक्टों के सॉल्यूशन आपको चैनल पर अपलोड किए गए हैं, उन्हें जाकर आप चेक कर लीजिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न दिया गया है कि महाजनपद काल में कृषि के क्षेत्र में क्या परिवर्तन आए। तो यहाँ पर लिखना है कि महाजनपद काल में कृषि क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। पहला, हल के फाल लोहे के बनने लगे, जिसके कारण कठोर जमीन को आसानी से जोता जा सकता है। इस कारण फसलों को उपज में क्या हो गई थी, वृद्धि हो गई थी। इस तरीके से इसका आंसर भी आपको यहाँ पर लिख लेना है। अगला प्रश्न दिया गया प्रश्न क्रमांक पंद्रह, गढ़ या संघ के शासक अपना कार्य किस प्रकार करते थे। तो इसमें करना है गढ़ या संघ में को कई शासक होते थे, कभी-कभी लोग एक साथ शासन करते थे, जिसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये राजा, ये सभी राजा विभिन्न अनुशासनों को एक साथ संपन्न करता था। तो इस तरीके, इस तरीके से आपको इसका आंसर लिख लेना है। अगला प्रश्न देखते हैं और लास्ट प्रश्न है इस क्वेश्चन, इस चैप्टर का, प्रश्न क्रमांक सोलह, मगध के नज़दीक कौन सा राज्य था जिसकी राजधानी क्या थी। तो इसका आंसर लिखना मगध के नज़दीक वजनी राज्य था। तो इसके बाद आपको लिखना है यहाँ पर जिसकी राजधानी वैशाली बिहार थी। ठीक है, इस तरीके से आपको एक आप पूरे के पूरे आंसर लिख लेना है। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना है तो पीडीएफ डाउनलोड के लिए बच्चों आपको क्या करना है, पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई, उस लिंक को क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल को, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ देखने को मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।